हेलो दोस्तों, welcome back to my channel beauty gossip, जहां मैं देती हूं आपको हेयर केयर और स्किन केयर से रिलेटेड ज़रूरी टिप्स, साथ ही बताती हूं बहुत ही आसान diy भी, और साथ ही शेयर करती हूं आपके साथ अपनी स्पेशल होममेड रेमेडी जिनसे आप अपनी स्किन को और भी ज़्यादा ग्लोइंग और खूबसूरत बना सकते हैं। अपने आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसा तेल बताने जा रही हूँ जिसको अगर आप घर पे बनाकर अपने बालों पर इस्तेमाल करते हैं तो आप अपने सफ़ेद बाल और झड़ते हुए बालों की प्रॉब्लम से हमेशा हमेशा के लिए छुटकारा पा सकते हैं। ये तेल ना सिर्फ आपके बालों को काला करेगा बल्कि आपके बालों को सौ गुना मजबूत भी बनाएगा। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कैसे आप अपने बालों के लिए नेचुरल तेल बना सकते हैं। तो सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, तेल जो है वो आप अपनी इच्छा अनुसार कोई सा भी ले सकते हैं जो भी आपके बालों को सूट करे। और इस तेल में जो ऐड करने के लिए सामान चाहिए वो मैं आपको बताती हूँ वो क्या-क्या चाहिए। एक टेबल स्पून हमें चाय पत्ती चाहिए। आप जानते हैं कि चाय पत्ती जो होता है वो नेचुरल कंडीशनिंग करता है बालों की और ब्लैक बनाने में भी हेल्प करता है। साथ ही हमें यहाँ पे चाहिए एक टेबल स्पून अलसी के बीज, जिन्हें फ्लैक्स सीड भी कहा जाता है। ये एक तरह का सुपर फूड है। ये सिर्फ आपके खाने के में, खाने में ही नहीं बल्कि अगर आप इससे कोई भी diy करते हैं, चाहे हेयर के लिए या फिर चाहे अपने फेस के लिए या अपनी कोई किसी भी बॉडी पार्ट की स्किन के लिए, इसका इफ़ेक्ट जो होता है वो बहुत अच्छा आपको मिलता है। और आपको चाहिए एक टेबल स्पून कलौंजी। कलौंजी वही जो हम अचार वगैरह में यूज़ करते हैं। कलौंजी क्या है कि कलौंजी अगर आप अपने बालों में यूज़ करते हैं तो ये आपके hair fall को भी रोकता है और बालों को स्ट्रॉन्ग बनाता है। साथ ही चाहिए एक टेबल स्पून आंवला का पाउडर। आंवला पाउडर आपको किसी भी किराना स्टोर या ऑनलाइन मिल जाएगा। आंवला जो होता है वो आपके बालों की स्ट्रॉन्गनेस को बढ़ाता है, आपके बालों को मजबूत करता है। और साथ ही चाहिए एक चम्मच मेथी दाना, जो आपको आराम से अपने किचन में मिल जाएगा। मेथी दाना क्या करता है कि मेथी दाने जो होता है वो आपके बालों को हेल्थी बनाता है, आपके बालों को बहुत स्ट्रॉन्ग बनाता है, आपके बालों को घना बनाता है और शाइनी भी बनाता है। अगर आपको hair fall ki problem है, बाल सफ़ेद होने के साथ अगर आपके hair fall भी हो रहे हैं, तो मेथी दाने जो होता है आपके बालों को hair fall को कम करता है और आपके बालों को नेचुरल रूप से शाइनी बनाता है। तो ये है मेथी दाने के गुण। अब आपको करना क्या है कि जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई इन सब को आपको चाय पत्ती के साथ एक मिक्सी के जार में एक एक चम्मच ऐड करना है। याद रखिए सारी चीज़ें जो मैंने आपको बताई है आप एक एक चम्मच ऐड कर सकते हैं। अगर आपको इनमें से किसी भी चीज़ से एलर्जी है या आपके पास कोई चीज़ नहीं है तो आप उसे अवॉइड कर सकते हैं, लेकिन मेन जो हमारा है यहाँ पे आपका चाय पत्ती और मेथी दाना और कलौंजी को अवॉइड करना ना भूलिएगा अगर possible हो तो। अब बाकी चीज़ें आप अवॉइड कर सकते हैं।
आपको करना ये है कि इन सब चीज़ों को मिक्सी के जार में डाल करके बारीक पीस लें। इनका एक पाउडर फॉर्म में आप इन सब चीज़ों का बना लें, पाउडर टाइप का। और डेढ़ गिलास, याद रखिएगा डेढ़ गिलास आपको सरसों का तेल लेना है और उसमें ये पाउडर डालकर आपको उबालना है। आपको यहाँ पे तेल जो है डेढ़ गिलास लेना है। अगर आप ज़्यादा डेढ़ तेल ले रहे हैं तो आपको क्वांटिटी जो है इन पाउडर की या इन इंग्रेडिएंट्स की वो बढ़ानी पड़ेगी। लेकिन अगर आपको सरसों के तेल से एलर्जी है तो आप यहाँ पे बादाम का तेल भी यूज़ कर सकते हैं। बादाम या सरसों जो भी तेल आप अपनी इच्छा अनुसार लें, इस तेल को जब आप बॉईल करेंगे तो याद रखिएगा आप कोशिश कीजिएगा कि आपके पास लोहे की कड़ा, कढ़ाई हो। लोहे की कढ़ाई जो होता है वो तेल जो भी आप नेचुरल diy बनाते हैं उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होती है। आयरन के गुण आपके तेल में आ जाते हैं। तो आप कोशिश कीजिएगा कि तेल बॉईल करने के लिए आप लोहे की कढ़ाई को प्रेफर करें। अगर आपके पास लोहे की कढ़ाई नहीं है तो आप इस कंडीशन में इसको अवॉइड कर सकते हैं, अदरवाइज़ आप हो सके तो लोहे की कढ़ाई लीजिएगा। और जो भी तेल आपके पास हो उसे इसमें 10 मिनट तक लो फ्लेम में बॉईल करने के लिए रख लीजिएगा। आ याद रखिए आपको तेल जो है बॉईल करना है। जब आप गैस पर लोहे की कढ़ाई में या किसी भी कढ़ाई में अपना तेल बॉईल करने के लिए रखें और 2-3 मिनट हो जाए आपको तेल गैस पे चढ़ाए हुए, तो आपको करना क्या है कि जो भी पाउडर आपने मिक्सी के जार में बना के रखा है उसको 2-3 मिनट बाद इस तेल में ऐड कर लेना है। जब आपका तेल याद रखिएगा 2 या 3 मिनट हो जाए और थोड़ा गर्म हो जाए तब आपको ये पाउडर जो मैंने आपको बताया था बनाने के लिए उसको आपको तेल में ऐड करना है। और आप क्या कहते हैं जो भी तेल जब गर्म करें तो वहाँ से हटे ना, क्योंकि अगर आप हटेंगे तो तेल में जो पाउडर आपने डाला है वो जल जाएगा। तो आपको कंटिन्यू जब तक आपका तेल नहीं बन जाता है आपको करछी से ये तेल चलाते रहना है, अदरवाइज़ जो पाउडर आपने डाला है वो नीचे कढ़ाई पे चिपकने का डर डर बना रहेगा। तेल में ये सब चीज़ें मिलाने के बाद 10 से 15 मिनट आप लो फ्लेम पे तेल को पकाते रहिएगा और कंटिन्यू तेल को हिलाते रहिएगा ताकि आपका पाउडर ना जल जाए। 10 या 15 मिनट बाद जब आपका तेल अच्छे से गर्म हो जाए तो आप गैस बंद करके इसके ठंडे होने का इंतज़ार कीजिए ताकि रूम टेम्परेचर में आ जाए। और जब ये तेल आपका ठंडा हो जाए तो आप इसे किसी कंटेनर या फिर किसी बॉटल में भरकर स्टोर बॉटल में भरकर स्टोर कर लीजिए। मैं आपको बता दूं, चाय पत्ती और कलौंजी की वजह से हो सकता है आपके तेल में एक कालापन आ जाए, तो आप घबराइए मत कि आपका तेल कहीं ख़राब ना हो गया हो। अगर आपका तेल में कोई किसी तरह का कालापन आ गया है तो नॉर्मल है। लोहे की कढ़ाई में जब भी हम तेल बनाते हैं और आपने कलौंजी और चाय पत्ती भी ऐड की है तो संभव है कि उसमें कालापन आ सकता है।
आप इस तेल को बनाने के बाद एक महीने कम से कम स्टोर करके रख सकते हैं, आपका तेल ख़राब नहीं होगा। अगर आप एक महीने तक इस भी इसे यूज़ करते हैं तो आपका तेल बिल्कुल सेफ रहेगा। अब मैं बताती हूँ आपको इसे यूज़ कैसा करना है। तो आप इसे वीक में दो से तीन बार यूज़ करें और जब भी लगाएं तो रात में सोने से पहले बालों में अच्छे से मसाज करके पाँच मिनट तक अच्छे से अपने बालों में मसाज कीजिए और इस तेल को अच्छे से अपने बालों के स्कैल्प पे लगाइए। और कोशिश कीजिए कि आप इस तेल को जब भी लगाएं तो कम से कम नहाने से तीन चार घंटे पहले लगाएं और पॉसिबल हो तो रात सोने से पहले लगाएं। या आपके झड़ते हुए बाल और वाइट हेयर की जो प्रॉब्लम होता है उसे हंड्रेड परसेंट बिल्कुल दूर कर देगा। और जब आप सुबह सो के उठें या तेल लगाने के दो तीन घंटे बाद जो भी आपने जिस हिसाब से लगाया है, तब आप उसके बाद अपने सर को वॉश कर लीजिए। याद रखिएगा, तेल आपको कम से कम दो से तीन घंटे तो अपने सर पे रखना ही है। अगर आप रात भर रखते हैं तो इसका बहुत अच्छा आपको इफ़ेक्टिव रिजल्ट देखने को मिलेगा। वीक में तीन बार अगर आप इस तेल का इस्तेमाल अपने सर पर करते हैं तो ये तेल ना सिर्फ आपके hair fall ki problem, जो बाल आपके झड़ रहे हैं बिना रीजन के, ना सिर्फ उनको बल्कि जो आपके सफ़ेद और ग्रे हेयर की प्रॉब्लम भी है उनको भी दूर कर देगा और यह आपके बालों को बनाएगा एक नेचुरल रूप से शाइनी, ब्लैक और स्ट्रॉन्ग। याद रखिएगा, आप तीन बार अगर इस तेल को यूज़ करेंगे तो आपको बहुत ही लॉन्ग और शाइनी बाल यहाँ पे देखने को मिलेंगे। साथ ही आपके बालों की कई तरह की प्रॉब्लम जो होती है इस तेल से दूर हो जाएगी। तो ये था आज के इस वीडियो में। I hope आपको video pasand आया हो। अगर video pasand aye toh like share comment karna na bhuliye। और अगर आपने मेरे चैनल को अब तक subscribe नहीं किया है तो चैनल को लाल बटन दबा के सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, क्योंकि मैं यहाँ पे बहुत ही आसान DIY, beauty tips और हेयर केयर, हेयर केयर टिप्स देती रहती हूँ। ये था आज के इस वीडियो में। जल्दी मिलूंगी नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।